राधे राधे एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरा न्यू मंदिर की डिज़ाइन, उसकी क्या प्राइस पड़ी और ये डिज़ाइन हमने कहाँ से चूज़ किया और कितने में हमने इसको बनवाया है। इसको मैंने ऑनलाइन परचेज़ नहीं किया है, इसको मैंने कारपेंटर से बनवाया है। तो बहुत दिनों से मैं कोशिश कर रही थी कोई अच्छी डिज़ाइन मुझे मिल जाए, क्योंकि मुझे अपना मंदिर बनवाना था। तो आपको पहले मैं दिखा देती हूँ कि ये मंदिर हमें कहाँ रखना है। तो देख सकते हैं आप, इस जगह पर हम मंदिर रखेंगे। ये पूरी जगह ही भगवान के लिए हम लोगों ने स्पेशली बनवाई थी। जब हम लोगों ने अपना ये घर डिज़ाइन किया था तो सेपरेट जगह भगवान की अलग से होनी ही चाहिए। किसी भी कमरे में या किचन में हमें मंदिर को नहीं बनवाना चाहिए। तो वास्तु के हिसाब से क्या उसकी दिशा होनी चाहिए और सभी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि काफ़ी बड़ा मंदिर हम लोगों ने यहाँ बनवाया है, क्योंकि पहले जो मंदिर था हमारा वो दीवार पर हैंग करके रखते थे, क्योंकि बच्चे छोटे थे तो बच्चे भगवान को या फिर कोई भी उनका सामान को छू ना लें, उठा कर ना भाग जाए, तो उस डर से मैं भगवान को और मंदिर को हैंग करके रखती थी। पर अब बच्चे बड़े हो गए हैं तो मुझे प्रॉपर अपने घर के लिए एक बहुत ही सुंदर सा मॉडर्न मंदिर बनवाना था। तो ये देख सकते हैं आप कि ये मॉडर्न मंदिर हम लोगों ने बनवाया है। बहुत ही बहुत ही स्पेशियस है। अच्छी बात तो ये है कि मुझे स्पेस चाहिए था, क्योंकि कल को आगे जाकर मंदिर में भगवान की जो क्वांटिटी है वो तो बढ़नी ही है, भगवान कम नहीं होंगे, भगवान बढ़ेंगे, इसीलिए मंदिर थोड़ा सा बड़ी साइज़ का ही हमें बनवाना चाहिए। तो ये मंदिर में आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ट्रे है, उसके नीचे भी एक ड्रॉर है, एक बड़ा सा ड्रॉर साइड में भी है और इस तरफ भी एक ड्रॉर है। और हमने यहाँ पर जो स्टेप्स लिए हैं, यहाँ दो स्टेप्स में बनवाया है, आप चाहें अगर तो तीन स्टेप्स में बनवा के तैयार कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो भी स्पेस दिख रहा है मंदिर के बीच में, इन सभी पर लाइट जो है वो फोकस होगी, लाइट इसमें से निकलेगी, तो वो रात के समय तो बहुत ही सुंदर लगेगा। तो मैं पूरा आपके साथ रिव्यू शेयर करूंगी इसका। तो इसको हम लोगों ने कारपेंटर से फर्नीचर वाले भैया को डिज़ाइन देकर ही बनवाया था। इसको मैंने खुद ही डिज़ाइन किया है, थोड़े सा आइडियाज़ मैंने गूगल से ज़रूर लिए थे, पर इसका डिज़ाइन पूरा मेरा है। तो ये जो मटेरियल है ये एमडीएफ है। एमडीएफ जो होता है वो बहुत अच्छा होता है, खास करके अगर आप किसी पानी वाले चीज़ों में अगर आप लगवा रहे हैं, लकड़ी का फर्नीचर का काम करवा रहे हैं, तो प्लाई बिल्कुल भी आप यूज़ ना करें। आप उसको एमडीएफ या फिर एसडीएचएमआर में आप बनवाएं। अगर बहुत ज़्यादा दीवार पे सीलन वगैरह आती है तो एसडीएचएमआर में बनवाना चाहिए। तो यहाँ पर पूरी आपको लाइट की फिटिंग वगैरह दिख रही होगी, तो अभी तो जस्ट आया हुआ है। इसके साथ ही मैंने एक छोटी साइज़ की अलमारी भी बनवाई है। भगवान का बहुत सारा सामान मेरे पास था क्योंकि, और मैं नहीं चाहती थी कि वो ऐसे बाहर को खुला हुआ दिखता रहे, इसीलिए जस्ट बगल में मैंने इसको रखने के लिए एक बहुत ही स्पेशियस अलमारी भी मंगाई है, वो मैं किसी और वीडियो में शेयर करूँगी आपके साथ। तो काफ़ी सारा सामान उसमें मेरा आ जाता है। इसमें जो ड्रॉर है बस उसमें मैं वो सामान रखूँगी जो मुझे डेली पूजा में यूज़ होता है। तो सबसे पहले तो मैं इसको क्लीन कर लेती हूँ। क्लीन करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जैसे ही आया था तो हम लोगों ने इसको क्लीन किया अच्छी तरीके से, पूरा मैंने सैनिटाइज़ किया इसको। और फिर जो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं यहाँ पर ये जो मटेरियल है ये भी मैं आपके साथ शेयर करना ज़रूरी समझती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़रूरी एक पॉइंट होता है कि ऊपर का जो वाइट मटेरियल है वो किस चीज़ का है। तो ये जो आपको थोड़ा सा शाइनी लग रहा होगा ये है यूवी, और आप एक्रेलिक में भी जा सकते हैं, यूवी में भी जा सकते हैं, आपको जो भी पसंद हो वो आप करवा सकते हैं। लेकिन ये जो मटेरियल है ये यूवी है और ये डायरेक्ट प्लाई नहीं है, ये डायरेक्ट फैक्ट्री के द्वारा मशीनों से जो बिल्कुल असेंबल होके आती है ऊपर की शीट लकड़ी के साथ, वो वाली हम लोगों ने ली है। क्योंकि वो जो प्लाई वाला, प्लाई पर सनमाइका वगैरह जो चिपकाते हैं उसकी जो लाइफ है वो ज़्यादा नहीं रहती है और कुछ समय बाद वो आपको थोड़ा सा उभरा उभरा सा या फिर कहीं कहीं से क्रैक क्रैक आपको दिख जाएगा। लेकिन अगर ये वाला मटेरियल आप यूज़ करते हैं तो आपको बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं आएगी। इसमें हम बिछाएंगे, यहाँ पर ये आपको दिख रही होगी ये क्लॉथ शीट है, एक तरीका वॉशेबल क्लॉथ है, प्लास्टिक जैसा होता है ये। तो मैं यहाँ भगवान के लिए पूरी जगह बिछाने वाली हूँ, जिससे कि थोड़ा बहुत पानी भी गिरता है तो वो नीचे लकड़ी पर नहीं जाता है, वो हम बाद में किसी भी कपड़े से पोंछ सकते हैं अच्छी तरीके से। तो मैं ये पूरे पे बिछा रही हूँ अच्छे से। अगर आप ने देखा होगा मेरी कुछ सेकंड चैनल पर कुछ क्लिपिंग्स देखी होंगी तो उसमें भी आपने देखा होगा मेरा न्यू बेडरूम भी मैंने तैयार करवाया था, उसमें हम लोगों ने एक्रेलिक का काम करवाया है पूरा। तो वो उसका वीडियो मैं जल्दी शेयर करूँगी, पर इसमें इस चैनल पर नहीं कर पाऊँगी क्योंकि ये मेरा पूजा पाठ वाला चैनल है। तो मैं अपने सेकंड चैनल पर दीप्ति की दुनिया वन एम वाला जो चैनल है मेरा, तो उस पर मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो उसमें आप आइडिया ले सकते हैं कि न्यू बेडरूम की डिज़ाइन वगैरह कैसे हमें रखनी चाहिए। उसका पूरा जो डिज़ाइन है वो मैंने खुद बनवाया है। बहुत ही सुंदर ओवल शेप का मिरर है, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, वो आपको आइडियाज़ अच्छे अच्छे मिल जाएंगे। अगर आप चाहें बनवाना तो आप वैसे बनवा सकते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने सभी जगह सारे ड्रॉर्स में ये क्लॉथ शीट जो है वो अच्छे तरीके से सेट कर दी है, बिछा दी है। अब जो भी सामान होगा वो हम इसमें रख सकते हैं आराम से। अभी तो मैं बहुत कम सामान इसमें रख रही हूँ, वैसे तो बहुत बड़ी बड़ी ड्रॉर्स है, आप बहुत सारा सामान भी रख सकते हैं जो भी आपके यूज़ का होगा। तो यहाँ पर देखिए ये सभी चीज़ें हम अच्छे तरीके से यहाँ पर पूरा फिनिशिंग से बिछा लेंगे। और फिर एक चीज़ मैं ज़रूर करूँगी इसके साथ कि यहाँ पर जहाँ भगवान का सिंहासन और भगवान जी आने वाले हैं वहाँ पर पूजा का जो कपड़ा होता है, पूजा का जो आसन होता है ना, वो हम बिछाएंगे। तो मैं पूरा जो वीडियो है वो वाला कि मैंने कैसे स्नान कराया भगवान को नए मंदिर में और कैसे हमने सेट किया तो वो वाला तो वीडियो थोड़ा सा बाद में मैं शेयर करूँगी क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है। तो देखिए यहाँ पर जो मुझे भोग लगाने होते हैं, प्रसाद रखना होता है भगवान को तो वो मैं यहाँ पर रख रही हूँ और और भी जो चीज़ें होती हैं वो यहीं पर मैं रखती हूँ जिससे कि मुझे भोग लगाने में आसानी हो जाती है। तो कुछ भी अगर लड्डू बना कर रखती हूँ मैं या फिर ड्राई फ्रूट्स रखती हूँ अलग से तो वो यहीं पर रख लेते हैं। तो जो भी चंदन चावल हैं और रोली है, इत्र है, धूप है, माचिस है, ये सभी चीज़ें मैं इस वाले ड्रॉअर में रख लेती हूँ, जिससे हैंडी रहेगा कि जब भी हम पूजा करते हैं तो बार बार हमें उठना नहीं पड़ता है चीज़ों के लिए। इसके बाद ही जो उसके लेफ़्ट वाला जो ड्रॉर है, उसमें मैं जो सामान रखूँगी वो भगवान की पोशाक वगैरह जो डेली में मैं यूज़ करती हूँ और उनको बार बार बदलना होता है, चेंज करना होता है तो वो भी मेरे लिए बहुत ही ज़रूरी है, जिससे कि मुझे बार बार ना उठना पड़े और मैं अपनी जो पूजा है वो उसको एक ही बैठक में एक साथ में पूरी कंप्लीट कर सकूँ, पूरी पूजा अच्छे से कर सकूँ बिना कोई डिस्टर्बेंस के। तो यहाँ पर मैं अपनी देवी जी की और गोपाल जी की जो पोशाक होती हैं वो रख रही हूँ। अभी थोड़ी सी पोशाक ही रख रही हूँ, जिससे कि तीन चार दिन में मैं इनको चेंज कर देती हूँ, क्योंकि काफ़ी सारी पोशाक है भगवान की तो इकट्ठा रखना तो मुमकिन ही नहीं है। तो मैं उस वाली अलमारी में रखती हूँ सारी तो तीन चार यहाँ पर रखती हूँ, तीन चार पाँच, जिससे कि अभी मतलब कि एक सप्ताह का काम हो जाता है। फिर इसके साथ ही जो बातियाँ एक्स्ट्रा होती हैं या फिर घी एक्स्ट्रा होता है तो वो भी हम इसमें ही रख लेंगे। और भी जो चीज़ें होती है पूजा पाठ में लगने वाले आसन हैं, भगवान के बिछाने ओढ़ने के कपड़े होते हैं, शयन के कपड़े होते हैं तो वो सभी चीज़ें हम इसमें रख लेंगे। तो आसानी होती है हमें। और ये जो कपड़ा दिख रहा है आपको, इसको आपको अगर लेना है तो आप मार्केट में जाकर इसको ले सकते हैं। रीयूजेबल आप अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगी मैट। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक्स्ट्रा जो बातियाँ हैं वो भी रख ली हैं। बातियों को मैं घी में डुबो के हमेशा ही रखती हूँ, जिससे कि अब सुबह शाम के हम पूजा करते हैं तो हमें आसानी हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए मैं माता रानी के लिए जो चूड़ियाँ लेकर आई थी, जो मुझे आपको पता ही है कि श्रृंगार का सामान हर एक पूजा में मुझे दिखाना ही होता है, तो वो सभी सामग्री मैं इसमें रखने वाली हूँ। मुकुट है भगवान की, जो मालाएँ हैं और भी जो चीज़ें होती हैं उनके श्रृंगार की बांसुरी वगैरह, तो सभी चीज़ें मैं एक इस वाले बैग में रखती हूँ, जिससे कि मुझे एक एक बार में सभी चीज़ें मिल जाए। तो ये जो है अरेंजमेंट हमारी पूजा का, वो अच्छे तरीके से हम मंदिर को ऐसे अरेंज कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से हम ऐसे पूजा जो करते हैं तो बहुत जल्दी हो जाती है। आपको ये मंदिर मेरा कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट कर कर। और भी अगर आप इसके बारे में जानना चाहें, इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं जल्दी से जल्दी आंसर देने की कोशिश करूंगी। और लास्ट में इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं, तो ये जो मुझे पड़ा था ये सिर्फ मुझे पड़ा है नाइनटीन थाउजेंड का। इसके साथ जो अलमारी है उसको मिला के ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का मुझे टोटल ये पड़ा था। तो चलिए अब बात कर लेते हैं दिशा का। तो जब भी आप मंदिर सेट करें अपने घर पर तो इस दिशा पर रखें कि जैसे कि आप जब पूजा करने बैठें तो आपका मुख पूरब की तरफ होना चाहिए। मंदिर का मुख ये जो है वो पश्चिम की तरफ है। आप सभी को ये मंदिर कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का। तो चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।